Hi guys, welcome to back my channel. मैं प्रियंका। आज हम लोग बनाएँगे फूले फूले भटूरे। जितने लोग का प्रॉब्लम होता है कि भटूरा फूला फूला नहीं बनता है और जो भटूरा है आप लोग का तेल में जाने के बाद बिल्कुल फट जाता है, वो सारा डाउट इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फूले फूले भटूरे बनाने के लिए। तो इसके लिए लेंगे आधा के जी मैदा, उसमें डालेंगे दो से चार बड़े चम्मच, इसमें डालेंगे ऑयल मोयन के लिए और दही डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा थोड़ा हल्का सा पहले हाथों से मिक्स करना है, उसके बाद आटा गूँथ के तैयार कर लेंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटा प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप मेरे वीडियो का लाभ सबसे पहले उठा सके। तो ये देखिए, हमें पानी से बिल्कुल भी इसका आटा नहीं गूंथना था, बस थोड़ा सा ऑयल डालना था। ऑयल डाल के इसका मोयल लगाने के बाद हमें दही से सारा आटा गूंथ के इसका तैयार कर लेना था और इसे पटक पटक के अच्छे से मसल मसल के इसका हम भटूरा बनाएँगे। जितना ही पटक पटक के इसको हम मसलेंगे उतना ही अच्छा हमारा फुला फुला भटूरा बनेगा, इसमें एक अच्छा सा लचक आएगा। तो इसीलिए आपको हो सके तो जितना जान ज़ोर हो उतना लगा के इसको पटक पटक के आपको बनाना है। अब इतना तेज मत पटकिएगा कि बाहर वालों को आवाज़ होने लगे। और भटूरा जो है बहुत सारे लोगों का क्लेम होता है, मेरे को कमेंट आता है कि भटूरा जो है हमारा फुला फुला नहीं बनता है, बिल्कुल तेल में जाने के बाद चिपक जाता है और फट जाता है। तो ऐसा ये सब कुछ आपका जो वीडियो में डाउट होता है वो सब क्लियर करने वाले हैं। और जिस तरीके से हम आपको बता बता रहे हैं भटूरा बनाने के लिए हंड्रेड में एक सौ दस परसेंट आपको रिजल्ट बेहतर मिलेगा, एक बार ट्राई जरूर करिएगा। इसके बाद जैसे ही अच्छे से मसल लेंगे, इसमें फिर से ऑयल लगाएँगे और इसके बाद फिर से इसको मसलना तैयार करेंगे। यानी इसको मसल मसल के बिल्कुल चिकना कर लेना है और कैसा करना है वो हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम लोई तोड़ेंगे तो इस ऊपर से एकदम फ्लफी आना चाहिए और इसे हम आपको तोड़ के दिखाते हैं। तो इस तरीके से हमें भटूरा का आटा लगाना है। सबसे इम्पोर्टेंट होता है भटूरा बनाने के लिए या पराठा बनाने के लिए, पूरी बनाने के लिए आटा लगाना। यानी भटूरा का अगर हम परफेक्ट आटा लगाते हैं तो हमारा जो भटूरा है बिल्कुल फुला फुला और स्पंजी और जालीदार बन के तैयार होगा। तो ढेर सारा जाली वाला bhatura kaise banta hai वो हम आपको दिखाने वाले हैं। और एक बार आप इस तरीके से भटूरा बनाना जान गए तो हंड्रेड में एक सौ दस परसेंट बार बार आप इसी तरह से बनाइएगा। तो सारा इस तरीके से लोई बना लेंगे और लोई बना के इसे कॉटन के कपड़े से ढक के रख देंगे। ढक के रखने के बाद आपको ये होगा कि इसका जो साइज है बिल्कुल डबल हो जाएगा। तो आप देखिएगा, तो इसको ढक के हम रख देते हैं कुछ देर के लिए और इसके बाद आपको हम दिखाते हैं कि जो हमारा भटूरा का साइज है वो कैसा हुआ है। तो आपको अगर ज़्यादा समय है तो आप इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के रख दीजिए, नहीं है तो आप इसे दस मिनट के लिए भी ढक के रख सकते हैं। तो दस मिनट के बाद देखते हैं कि भटूरा का जो साइज है वो कैसा हुआ है। तो इस तरीके से लोई बना के आप रख देते हैं। तो इसके बाद जो है इसमें थोड़ा सा खमीर उठता है, जो हम दही डाले हैं और मैदा का जो है मिक्सर, उसमें खमीर उठेगा। खमीर उठने के बाद जो होता है इसका लोई जो है डबल होता है। तो इसलिए हम आपको बोले थे कि मैदा जब भी, भी आप लगाते हैं तो उसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालिए और उसको दही डाल के सारा उसका आटा लगा के तैयार कर लीजिए। इससे ये होगा आपको कि आपका आटा बिल्कुल सॉफ्ट और हम जो भटूरा बनाएंगे वो जालीदार बनेगा। अगर इसमें हम इसे छोड़ेंगे नहीं, तुरंत ही बनाएंगे तो उतना सॉफ्ट और जालीदार और फुला फुला हमारा जो है भटूरा नहीं बनता है। तो इसीलिए जब भी, भी आप भटूरा बनाए तो आपके पास टाइम है तो आटा गूंथने के बाद उसको रेस्ट पे जरूर रखें।
आप देख सकते हैं इसका जो क्वांटिटी है पहले के अकॉर्डिंग डबल हो गया है, आप खुद अंदाज लगा सकते हैं। तो फिर से लोई को हम गोल करेंगे एक बार और इसको हम बेलना भी स्टार्ट करेंगे। तो ये मैदा है तो थोड़ा बेलने में इसको मेहनत लगेगा आपको, तो फिर भी आपको कैसे बेलना है और इसे कैसे तलना है वो दिखाते हैं। क्योंकि जो हमारा ऑयल है वो भी कितना टेम्परेचर पे रखना चाहिए हमें हमें तेल को कि हमारा जो भटूरा है वो अच्छा और फुला फुला बने। तो इस तरीके से आप चकला ले लीजिए या आपका किचन जो है बिल्कुल चिकना है तो उस पर आप इसे बेल सकते हैं। पहले लोई को हल्का सा चपटा कर दीजिए ताकि बेलने में आपको आसानी हो। और इसमें आपको ना ही मैदा लगाना है, कुछ भी नहीं लगाना है, बस हमें इसी तरीके से इसे बेलना है। अगर मैदा लगा के हम बेलेंगे तो हमारा जो भटूरा है उतना अच्छा नहीं बनेगा। तो ये देखिए, बस इसी तरीके से आपको गोल इसे बेलना है। जितना ज़्यादा मोटा बेलेंगे ना ही ज़्यादा पतला बनेंगे। जैसे हलवाई लोग बनाता है भटूरा ना, बिल्कुल उस तरीके से बनाएँगे। और एक बार आप इस तरीके से भटूरा बना लिए तो आप खुद ही बोलिएगा कितना आसान है भटूरा बनाना। हलवाई से भी परफेक्ट आपका घर पे भटूरा बनेगा। और जाली तो पूछना ही नहीं है कि इसमें कितना सारा जाली आने वाला है। और आप आगे भी वीडियो देख के समझ ही गए होंगे कि हमारा भटूरा कितना फुला फुला बनने वाला है। तो यहाँ पे हम जो है तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर दिए हैं। ना ही ज़्यादा गर्म है, ना ही ज़्यादा ठंडा है, बिल्कुल मीडियम है। और उसमें डाल देंगे भटूरा, ये जो हम बना के रखे हुए हैं। और इसके बाद डालने के बाद आपको तुरंत इसको टच नहीं करना है। कुछ सेकेंड के लिए इसी तरीके से हम तेल में छोड़ देंगे और जैसे ही अच्छे से बबल्स उठने लगेगा, इसके बाद इसे हम अब चलाना स्टार्ट करेंगे। यानी थोड़ा थोड़ा का हाथ से इसे हम प्रेस करेंगे ऑयल में ताकि ये बिल्कुल अच्छे से फूले। आप इसे बड़ा भी बना सकते हैं, छोटा भी बना सकते हैं। कितना छोटा और कितना बड़ा बनाना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद दूसरी साइड से इसको पलट देंगे और फिर से अच्छे से इसे पकाएँगे। जब तक इसे पकाएँगे तब तक ये फूल ना जाए। आपको बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं पकाना है। तो ये देखिए, ये है हमारा भटूरा। आप देख सकते हैं कितना फूला है भटूरा हमारा। तो इस तरीके से अगर आप भटूरा बनाते हैं तो एक ही बार में आपको बिल्कुल परफेक्ट जो है रिजल्ट मिलता है। और आप देख सकते हैं हर तरह से हमारा भटूरा जो है फूल गया था। ऐसा कहीं से नहीं है कि जो नहीं फूला है। तो इस तरीके से आप बनाइएगा तो आपका भटूरा जरूर फूलेगा। और उम्मीद करते हैं कि जितने लोगों का डाउट था इस वीडियो में कि भटूरा हमारा फूला फूला नहीं बनता है, बिल्कुल जाली वाला नहीं बनता है, तो आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे PRIYANKA DCV YouTube channel पे कमेंट करके पूछ सकते हैं वीडियो के नीचे कि आपको क्या डाउट है और क्या बातें आपको नहीं समझ में आया। तो कोशिश करेंगे कि जो अगला वीडियो बनाए उसमें और भी अच्छे से आपको एक्सप्लेन करें। तो इस तरीके से सारे भटूरे हम बना के तैयार कर लेंगे। अगर आप आधा केजी मैदा यानी 500 ग्राम मैदा से भटूरा बनाते हैं तो अच्छे से चार से पाँच लोग खा लेते हैं। तो आप अगर इससे ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो बस क्वांटिटी सेम ही रखना है। आपको बस ऑयल और दही को थोड़ा ज़्यादा कर लेना है, क्योंकि आपको पानी से बिल्कुल भटूरा को नहीं बनाना है, दही से ही हम भटूरा को बनाएँगे। और ये देखिए हमारा कितना फुला फुला भटूरा बनना है ना। तो इसी तरीके से सारे भटूरे को हम बना के तैयार कर लेंगे। और भटूरा बनाना बहुत ही आसान है। जिन लोगों को लगता है कि भटूरा फूलता नहीं है, जालीदार नहीं बनता है, तो एक बार मेरे कहने से ट्राई जरूर करिएगा जिस तरीके से हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं। अगर एक बार इस तरीके से बनाना सीख गए तो हंड्रेड परसेंट आप इसी तरीके से बनाइएगा।
और आप लोग को मेरा वीडियो कैसा लगता है मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आपके प्रॉब्लम से और भी कोई रिलेटिव वीडियो देखना है, मेरे चैनल पर डेली आपको रिव्यू वीडियो और कुकिंग का वीडियो दोनों मिलता है। तो अगर आपको और भी कुछ देखना है तो मुझसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जब आप लोग मुझे कमेंट करते हैं ना तो मुझे पढ़ के बहुत ही अच्छा लगता है और आगे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग आप लोग मुझे कमेंट करके कहते हैं कि ये वीडियो बनाइए, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है कि आप लोग कमेंट करके बोल रहे हैं तो आप लोग के पसंद का ये वीडियो ज़रूर बनाना चाहिए। बहुत सारा मेरे चैनल पे अभी फ़िलहाल में मिठाई और बालूशाही का भी वीडियो शेयर किए थे, जिससे आप लोग बहुत सारा प्यार दिए हैं। इसी तरीके से प्यार देते रहिए अपना और अपना सपोर्ट देते रहिए, क्योंकि अगर आप लोग मुझे अपना प्यार और सपोर्ट और अपना इम्पोर्टेंट टाइम नहीं देते तो यहाँ तक पहुँचना मेरे लिए नामुमकिन था। आप लोग के प्यार और सपोर्ट की वजह से ही हम यहाँ तक पहुँचे और उम्मीद करते हैं कि आगे भी आप लोग मुझे इसी तरह से प्यार और सपोर्ट दीजिएगा। तो कैसा लगा आज का भटूरा का वीडियो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इस भटूरा के साथ छोला का वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो उसका भी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है। सिंगल भी वीडियो छोला का हम अपलोड कर देंगे आप लोग के लिए। तो छोला और भटूरा का ये वीडियो जो आप लोग ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार अपने घर पे बना के, आपको रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। और आप लोग का भटूरा कैसा बना वो मुझसे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आप लोग का कमेंट पढ़ के ना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और मोटिवेशन मिलता है। तो आप लोग मुझे इसी तरह से मोटिवेट करते रहिए और फुले फुले भटूरा बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए, ढेर सारा सबसे प्यार पाइए और बहुत सारा अपना तारीफ़ पाइए और इस तरीके से भटूरा ज़रूर बनाइएगा। तो वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने PRIYANKA DCV YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट आपको कौन सा कुकिंग का वीडियो या रिव्यू वीडियो देखना है वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो देखना है। तो आप कब छोले और भटूरे बना रहे हैं वो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। और आप लोग को मेरी तरफ़ से बहुत सारा बहुत सारा प्यार। तो चलिए मिलते हैं एक और नए इसी तरह से वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा और इसी तरह से फुले फुले भटूरा।